नमस्कार, आप देख रहे हैं Aaryaa News और मैं हूं आपके साथ पल्लवी सिंह। रुख करेंगे बॉलीवुड की कुछ ताजा तरीन खबरों की ओर, जहां आपको बताते चलें कि लेकिन इससे पहले ये बता दें कि पश्चिम बंगाल में चुनाव के बाद हिंसा के मामले के लिए जांच जारी है। लेकिन इनके साथ साथ अब आपको बता दें कि बॉलीवुड में भी लगभग सस्पेंस बरकरार है और अब महाभारत के किरदार को लेकर ये सस्पेंस बना हुआ है। जहां आपको बताते चलें कि बॉलीवुड की गलियारों में भी कई ऐसी ताज़ा तरीन खबरें सामने आई हैं और इसी के साथ ही बताते चलें, सबसे पहले आपको बताएंगे कि बॉलीवुड में विकी और सारा की अपकमिंग फिल्म के बारे में क्या अफवाहें चल रही है। बॉलीवुड एक्टर विकी कौशल और एक्ट्रेस सारा अली खान पिछले कई दिनों से upcoming film the immortal Ashwatthama के चलते सुर्खियों में है। उरी फिल्म के निर्देशक आदित्य धर ने निर्देशन में बनने जा रही ये फिल्म महाभारत के किरदार अश्वत्थामा पर बनाए जाने वाला था। इसी बीच फिल्म की शूटिंग इसी महीने से शुरू की जाने वाली थी। हालांकि अब खबरें हैं कि मेकर्स इस फिल्म को रोकने का फैसला ले चुके हैं। बता दें कि फिल्म के ठंडे बस्ते में जाने का कारण बजट में आई दिक्कतें बताई जा रही हैं। हाल ही में आई ई टाइम्स की रिपोर्ट के अनुसार भी फिल्म को बजट इशू के चलते रोके जाने की खबर सामने आई है, जिससे पहले भी कई कारणों के आगे इस फिल्म को आगे बढ़ाया जा चुका है। The immortal Ashwatthama मौजूदा समय में बन रही बॉलीवुड की सबसे महंगी फिल्मों में से एक थी, जिसे बड़ा बनाने के लिए मेकर्स इसमें कई बड़े लोगों को कास्ट करने का विचार कर रहे थे। इसी बीच फिल्म में अब एक अहम किरदार निभाने के लिए डायरेक्टर ने आदित्य धर की सुनील शेट्टी से भी बात की और साथ ही फाइनल स्टेज पर यह बातचीत चल रही थी, लेकिन फिलहाल फिल्म जो है ठंडे बस्ते में जा चली है। और वहीं सलमान खान इन दिनों अपनी अपकमिंग फिल्म टाइगर थ्री की शूटिंग में बिजी है, लेकिन जल्द ही सलमान खान बड़े पर्दे पर नजर आएंगे। और साथ साथ आपको बता दें कि अब ये भी खबर आ रही है कि सलमान खान सोलह साल बाद नो एंट्री का सीक्वल लाने की तैयारी कर रहे हैं। रिपोर्ट्स के मुताबिक साल दो हज़ार पाँच में रिलीज हुई नो एंट्री फिल्म में एक बार फिर से सलमान नजर आएंगे। बता दें दो हज़ार पाँच में रिलीज हुई ये फिल्म अनीस बज़मी की फिल्म नो एंट्री के सीक्वल की तैयारी शुरू हो चुकी है। बताया ये जा रहा है कि पिछली फिल्म में जहां सलमान खान का किरदार एक एक्सटेंडेड रोमियो के रूप में नजर आया था, तो वहीं इसके बाद वो इस बार भी फिल्म में फिल्म के सीक्वल में लीड रोल में नजर आएंगे। हालांकि नो एंट्री के डायरेक्टर अनीस बज़मी पहले ही सीक्वल की खबरों से इनकार कर चुके हैं, लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि फिल्म का सीक्वल होल्ड पर है। ऐसा इसलिए कि मीडिया रिपोर्ट्स में दावा किया गया है कि फिल्म में फिल्म के प्रोड्यूसर बोनी कपूर और सलमान खान नो एंट्री के सीक्वल की तैयारी में जुट गए हैं। हालांकि इस फिल्म का डायरेक्ट कौन करेगा और डायरेक्ट कौन करेगा इस फिल्म को, इसमें फिल्म की पिछली स्टार कास्ट से लेकर नई स्टार कास्ट को लेकर फिलहाल संशय बना हुआ है, लेकिन इसको लेकर अभी तक कोई जानकारी सामने नहीं आ पाई है। नो एंट्री में अनिल कपूर, फरदीन खान, लारा दत्ता, और सेलिना जेटली और ईशा देओल भी थे। और ऐसे में सलमान खान फिल्म में एक्सटेंडेड रोमियो के किरदार में नजर आए थे। लेकिन इस बार फिल्म की स्टार कास्ट में कौन कौन शरीक होगा, ये देखने वाली बात होगी। और फिल्म शेरशाह में डिम्पल चीमा के किरदार के लिए कियारा आडवाणी काफी तारीफें बटोर रही हैं। उन्होंने फिल्म में विक्रम बत्रा की गर्लफ्रेंड का किरदार निभाया है और हाल ही में एक इंटरव्यू के दौरान कियारा ने खुलासा किया है कि वो इस फिल्म को लेकर बेहद ही ज्यादा नर्वस थी। डिम्पल चीमा को फिल्म काफी पसंद आई है और बता दें कियारा ने कहा कि मैंने फिल्म रिलीज होने के बाद डिम्पल को मैसेज किया था। ये फिल्म उनके लिए काफी इमोशनल है और मैं इस वक्त उनकी प्राइवेसी की इज्जत करती हूँ। जब फिल्म के बाद मैंने कैप्टन बत्रा की फैमिली से मुलाकात की तो उन्होंने कहा कि मैं बिल्कुल डिम्पल की तरह लग रही थी। ये सुनकर मैं रो पड़ी। मुझे पता है कि डिम्पल को फिल्म में गानों ने काफी छुआ है और उन्हें ये फिल्म भी काफी पसंद आई है। फिल्म देखकर उन्हें काफी गर्व हुआ होगा। कहानी लोगों को भी पसंद आ रही है। बता दें कि फिल्म की शूटिंग से पहले कियारा डिम्पल से मिली थी और इस मीटिंग में डिम्पल ने विक्रम के साथ अपनी लव स्टोरी की कुछ झलकियां और कुछ अहम बातें कियारा के साथ शेयर की। दोनों की मुलाकात चंडीगढ़ में हुई थी और एक घंटे की मुलाकात के बाद ये दोनों आपस में बहुत ज्यादा बातचीत करने लगे और इसके साथ ही अभी भी उतनी ही खुश रहती हैं डिम्पल और कैप्टन बत्रा उनके आसपास ही हैं, ऐसा उन्हें महसूस होता है। जब डिम्पल से पूछा गया कि आपको अकेले रहते इतने साल हो गए, तो वो बोली कि इससे फर्क नहीं पड़ता, मैं विक्रम से नाराज हूं, लेकिन जब उनसे मिलूंगी तो मिलकर सारी शिकायतें दूर कर लूंगी। और अक्षय कुमार की अगली फिल्म बेल बॉटम उन्नीस अगस्त को सिनेमा घरों में रिलीज हो गई है। अक्षय की पत्नी ट्विंकल खन्ना ने फिल्म देखने के बाद अपना रिव्यू सोशल मीडिया पर शेयर कर दिया है। ट्विंकल ने अपनी और अकी की इस फिल्म के लंदन प्रीमियर के दौरान सोशल मीडिया पर पोस्ट किया है और कुछ तस्वीरें भी शेयर की। फिल्म को मोस्ट वॉच करार दिया गया है और ट्विंकल ने यह भी लिखा ट्वीट कर कि तस्वीर देखकर ऐसा लग रहा है जैसे हम पार्क में वॉक कर रहे हैं, लेकिन हम इससे भी अच्छी चीज की तरफ आगे बढ़ रहे हैं। मिस्टर के की बेहतरीन फिल्म बेल बॉटम की स्क्रीनिंग की ओर हैशटैग मस्ट वॉच। ट्विंकल के रिव्यू पर अक्षय ने लिखा है कि जब वो बेल बॉटम को मस्ट वॉच कहें तो ये पार्क में वॉक के समान ही लगता है। ये मैं नहीं, उन्होंने ही कहा है। बता दें कि बेल बॉटम को क्रिटिक्स से भी पॉजिटिव रिव्यूज मिले हैं और अजय देवगन ने भी इस फिल्म को लेकर जमकर तारीफ की। बता दें कि अजय देवगन ने फिल्म रिलीज के मौके पर अक्षय के लिए सोशल मीडिया पर लिखा, डियर अकी, मैं बेल बॉटम के लिए अच्छे रिव्यू सुन रहा हूं, आपको बहुत बधाई हो। साथ ही थिएटर रिलीज पर विश्वास जताना सराहनीय है।
ऐसे में अजय देवगन ने आगे लिखा कि मैं इस फैसले में आपके साथ हूं। और राज कुंद्रा की गिरफ्तारी के तकरीबन एक महीने बाद शिल्पा शेट्टी काम पर वापस लौट आई हैं। बता दें कि वो dance reality show super dancer chapter four में एक बार फिर से शूटिंग पर वापस पहुंची। इस बीच शूटिंग के लिए वो वैनिटी वैन से निकलते हुए शिल्पा का एक वीडियो भी सामने आया था। हाल ही में इस वीडियो में शिल्पा साड़ी पहने हुए नजर आई और चुपचाप सेट की ओर बढ़ गई। इस दौरान शिल्पा कैमरे को देखकर एक बार हाथ भी हिलाती हैं। मुश्किल वक्त में अपने वर्क कमिटमेंट से मुंह ना मोड़ने पर टीवी एक्ट्रेस हिना खान ने शिल्पा शेट्टी की जमकर तारीफ की। उन्होंने अपने सोशल मीडिया पोस्ट में शिल्पा की फोटो को शेयर करते हुए लिखा, you go girl, hugs. तो वहीं इंडियन आइडल सीजन बारह की फाइनलिस्ट मराठी मुलगी सयाली कांबले का सपना पूरा हो गया है। जैसे ही इंडियन आइडल का ग्रैंड फिनाले खत्म हुआ, दूसरे ही दिन सयाली को फिल्म के लिए प्लेबैक सिंगिंग करने का ब्रेक मिला है। बता दें काफी बड़ा मौका है सयाली के लिए और प्लेबैक सिंगिंग का ऑफर मिलने के बाद सयाली काफी खुश नजर आई। सयाली फिल्म मेकर राजन की मराठी फिल्म कोल्हापुर डायरीज से फिल्म इंडस्ट्री में अपनी पारी की शुरुआत करने जा रहे हैं। सयाली कहती हैं कि इंडियन आइडल में हिस्सा होना बड़े गर्व की बात है। हिस्सा लेते वक्त मैं चाहती थी कि लोग मेरी गायकी को पसंद करें और फिल्म इंडस्ट्री में मेरे करियर की शुरुआत हो। मुझे ऐसा लगता है कि मैं काफी लकी हूं कि देखिए यहाँ ग्रैंड फिनाले खत्म हुआ और दूसरे ही दिन राजन सर ने उनकी फिल्म कोल्हापुर डायरीज में गाने का मौका दिया है। मैं राजन सर और संगीतकार अवधूत गुप्ते से दिल से उनका शुक्रिया अदा करना चाहूंगी, उन्होंने मुझे ये मौका दिया। फिल्म मेकर जो राजन भी कहते हैं कि सयाली टैलेंटेड सिंगर है। मैंने इंडियन आइडल बारह में देखा है कि वो उनकी आवाज कितनी खूबसूरत है, वो देखते ही उनकी आवाज के फैन हो गए। सयाली ने अपने हुनर से करोड़ों लोगों का दिल जीत लिया है और मुझे पूरी उम्मीद है कि लोगों को उनका ये गाना भी पसंद आएगा। साथ ही आपको बता दें कि वो एक सुरीली और कामयाब सिंगर जरूर साबित होंगे। और बिग बॉस ओ टी टी की कंटेस्टेंट सिंगर रिधिमा पंडित भड़क उठी हैं। साथ ही उन्होंने को कंटेस्टेंट प्रतीक सहजपाल पर भी उन्हें धमकाने का आरोप लगा डाला। बता दें कि हाई वोल्टेज ड्रामा लगातार बरकरार है बिग बॉस हाउस में और सोमवार को सोशल मीडिया पर रिलीज किए गए एक नए वीडियो में रिद्धिमा ने कहा कि प्रतीक ने उन्हें परेशान कर दिया है। स्मिता शेट्टी, नेहा भसीन, राकेश बापट और दिव्या अग्रवाल समेत उनके अन्य लोगों को और अन्य को कंटेस्टेंट्स को भी शांत कराने की कोशिश की गई। दरअसल हुआ यूं कि शो में हुए टास्क पंचायत के दौरान घर के सदस्यों को सबसे कम कामचोर कनेक्शन चुनने के लिए कहा गया था। ऐसे में बॉसमैन राकेश बापट और बॉस लेडी स्मिता शेट्टी ने सभी कंटेस्टेंट्स की बात सुनकर करण नाथ और रिद्धिमा पंडित का नाम लिया और जैसे ही दोनों ने खुद को समझने की और समझाने की कोशिश की, वैसे ही प्रतीक ने उन्हें बीच में ही रोक दिया और कमेंट करना शुरू कर दिया। उसी दौरान चर्चा बढ़ गई और रिद्धिमा रोने लगी, चिल्लाने लगी और इसके बाद उन्होंने प्रतीक पर यह आरोप लगा डाला। उन्होंने कहा कि मैं जब बात करती हूँ हर समय वो बीच में शामिल होंगे तो मैं कैसे अपना पक्ष रखूंगी इस पूरे शो में। ये परेशान कर रहा है मुझे, बुली कर रहा है, ऐसा नहीं चलेगा। रिद्धिमा ने आगे ये भी कहा कि वो प्रतीक से बेहद नाराज हैं और उन्होंने कहा मेरा पार्टनर खुद बोलता है कि रिद्धिमा काम किया है और उसके बाद मेरा नाम लिया जाता है जानबूझ के, क्योंकि मैं मस्ती मजाक कर रही थी। आखिर ये क्यों मुझे परेशान करता है। और अब बात करते हैं स्टार प्लस की सीरियल अनुपमा की। सीधी सादी हाउसवाइफ अनुपमा का किरदार दर्शकों को इतना पसंद आ रहा है कि शो लगातार टी आर पी की रेस में कई बाकी शोज को पीछे छोड़ चुका है। पहले पायदान पर डटा हुआ है अनुपमा और हाल ही के एपिसोड में अनुपमा ने मदर इंडिया को भी पीछे छोड़ दिया और निकल पड़ी अपनी प्यारी बहू किंजू बेबी को इंसाफ दिलाने के लिए। जी हाँ, हाल ही के ट्रैक में दिखाया गया कि किंजल जिस ऑफिस में काम करती हैं वहां ढोलकिया नाम का बॉस उसे परेशान करता है। मतलब कि अनुपमा की किंजू बेबी वर्क प्लेस हैरेसमेंट का शिकार हो जाती है। फिर क्या था, पूरा का पूरा शाह परिवार अनुपमा और किंजल के साथ हाथ में मोबाइल लिए निकल पड़ता है और ढोलकिया का ढोल बजा देता है। हमारा मतलब कि ढोलकिया की खूब वहां पर एक्सपोज किया जाता है और उसको खूब खरी खोटी सुनाई जाती है। हैरानी की बात तो ये रही कि काव्या जो ढोलकिया के खिलाफ आवाज उठाने के लिए पहले इसके खिलाफ थी, वो भी किंजल और अनुपमा का साथ देती नजर आई। बस फिर क्या था, ढोलकिया को सोशल मीडिया के जरिए एक्सपोज कर दिया गया और फाइनली शो में ऑल is well हो गया है। तो वहीं आने वाले ट्रैक में शाह परिवार स्वतंत्रता दिवस मनाता हुआ नजर आएगा और शो की स्टार कास्ट अलग अलग सभ्यता और संस्कृति के कपड़ों में नजर आएंगे। बता दें, देश के अलग अलग रंगों को एक साथ दर्शाते हुए भारत की विविधताओं को दिखाया जाएगा।
और इसी के साथ ही बात करें कलर्स के शो बैरिस्टर बाबू की, तो बैरिस्टर बाबू में छोटी बॉन्दिता क्या गई, शो की टी आर पी नीचे लुढ़क गई। पर एक बार फिर से शो दर्शकों का चहीता बनने की जोरदार कोशिश में लगा हुआ है। शो मेकर्स ने शो में नई बॉन्दिता तो ले आए, पर बेचारे अनिरुद्ध और बॉन्दिता एक दूसरे से मिल ही नहीं पाए। कभी बॉन्दिता अनिरुद्ध को प्यार का एहसास दिलाने के लिए जतन कर रही थी, तो अब अनिरुद्ध को बॉन्दिता के प्यार के लिए कोशिश करता देखा जाएगा। अब आप सोच रहे होंगे कि ऐसा क्यों, जब दोनों एक दूसरे से प्यार करते हैं तो ये दूरी कैसी? ये कौन है जो प्यारे बैरिस्टर बाबू और बॉन्दिता के बीच आ गया है? कहीं ये ठाकुमा तो नहीं, तो कहीं ये चंद्रचूड़ ने तो कुछ नहीं किया, या फिर बॉन्दिता की बहन संपूर्णा नेगेटिव किरदार में वापस तो नहीं लौट आई है? पर नहीं, आपका अंदाजा यहाँ पर गलत है। इस बार इन दोनों लव बर्ड्स के प्यार के बीच आई है बॉन्दिता की भोली भाली माँ सुमति माँ, और सुमति माँ ने बॉन्दिता को अनिरुद्ध की कसम दे दी है। तो भला बॉन्दिता कैसे अपने सखा बाबू की कसम तोड़ सकती है? बस यही है आने वाला ट्रैक। और अब देखना यह होगा कि कृष्णा नगर और तुलसीपुर की दुश्मनी के बीच बॉन्दिता और अनिरुद्ध का प्यार कैसे परवान चढ़ेगा और क्या कुछ नए ट्विस्ट एंड टर्न्स इन दोनों का इंतजार कर रहे हैं। और स्टार प्लस के शो गुम है किसी के प्यार है में दर्शकों का मनोरंजन करने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ी है। एक दो सप्ताह तक तो ये शो टी आर पी के लिस्ट में पहले स्थान पर पहुंच गया था। हालांकि अब काफी समय से ये दूसरे नंबर पर कायम है। तो आपको बता दें कि शो में सम्राट की वापसी के बाद से हमेशा की तरह टी आर पी लिस्ट में खूब हंगामा मचा। बत्तीसवें सप्ताह में सीरियल ने फिर से एक बार दूसरा स्थान पाया। तो वहीं स्टार प्लस का सुपरहिट शो इमली कई सप्ताह तीसरे स्थान पर कायम रहा, लेकिन इस हफ्ते सीरियल की रेटिंग में थोड़े उतार चढ़ाव देखने को मिले। इस सप्ताह वर्ग टी आर पी रेटिंग लिस्ट में इमली सीरियल तीसरे से चौथे स्थान पर लुढ़क गया है। वैसे इमली की कहानी दर्शकों का खूब मनोरंजन कर रही है। इमली लगातार मालिनी का असली चेहरा आदित्य के सामने लाने की कोशिश में लगी हुई है। कहानी में आ रहे ट्विस्ट एंड टर्न्स सबका दिल जीत रहे हैं। और शो की टी आर पी की बात करें तो इन दिनों टेलीविजन की दुनिया में रोहित शेट्टी का स्टंट रियलिटी शो खतरों के खिलाड़ी सीजन ग्यारह इन दिनों खूब सुर्खियों में है। इस हफ्ते खतरों के खिलाड़ी ग्यारह की टी आर पी पोजीशन में कोई बदलाव नहीं आया है। इस हफ्ते भी शो नंबर पांच पर डटा हुआ है। शो में दिव्यांका त्रिपाठी, श्वेता तिवारी, अर्जुन बिजलानी और विशाल आदित्य सिंह का डेयरिंग स्टाइल लोगों को देखने को मिल रहा है।
और वहीं अब कोरोना काल में वेब सीरीज का चलन काफी बढ़ गया है और लगातार वेब सीरीज भी बन रहे हैं और ऐसे में अगस्त के महीने में भी कई बेहतरीन वेब सीरीज आने वाले हैं। और इसी के साथ ही इनमें कुछ वेब सीरीज ऐसी हैं जिन्हें नहीं देखा तो क्या देखा। हम आपको ऐसी ही चार बेहतरीन वेब सीरीज के बारे में बताएंगे, लेकिन इन्हें देखना बेहद जरूरी है। लिस्ट में पहला नाम आता है नवरसा का, जो कि हाल ही में नेटफ्लिक्स पर रिलीज की जा चुकी है। बता दें, मणिरत्नम की इस वेब सीरीज को लेकर दर्शकों का इंतजार अब खत्म हो चुका है। इस टीजर को शुक्रवार को आउट किया गया था और इसमें कुल नौ एपिसोड्स बताए जा रहे हैं, जो कि नवरस पर आधारित है। इस सीरीज में मणिरत्नम ने जयेंद्र पंचकेसन के साथ मिलकर इस सीरीज को बनाया है। नवरसा एंथोलॉजी सीरीज है जिसे एक सौ नब्बे देशों में नेटफ्लिक्स पर रिलीज किया गया है। इसे नौ अलग अलग भावनाओं में बनाया गया है, जैसे क्रोध, करुणा, घृणा, साहस, भय, प्रेम, हंसी, आश्चर्य और शांति। सभी एपिसोड्स को गौतम वासुदेव मेनन, बिजॉय नाम्बियार और कार्तिक सबुराज, हलीथा शमीम पोनराम और कीर्ति नरेन रथियादान और प्रसाद अरविंद स्वामी और दिवंगत निर्देश के वी आनंद ने निर्देशित किया है। अगली अपकमिंग सीरीज की बात करें तो इसमें Amazon prime video की एक नई सीरीज है जिसमें मोहित रैना की आगामी ओरिजिनल सीरीज मुंबई डायरीज छब्बीस ग्यारह का प्रीमियर डेट अनाउंस कर दिया गया है। इस सीरीज का प्रीमियर अब नौ सितंबर दो हज़ार इक्कीस को होगा। निखिल आडवाणी द्वारा निर्मित और एम ए एंटरटेनमेंट की मोनिशा आडवाणी और मधु भोजवानी द्वारा निर्मित है ये सीरीज और ये एक मेडिकल ड्रामा है जो कि निखिल आडवाणी के साथ निखिल गोसाल्वेस और इन दोनों ने ही इसे निर्देशित किया है। बता दें कि मुंबई डायरी छब्बीस ग्यारह में डॉक्टरों, नर्सों और पैरामेडिक्स और अस्पताल के कर्मचारियों की एक अनकही कहानी को दर्शाया गया है, जिन्होंने छब्बीस नवंबर दो हज़ार आठ को शहर में हुए आतंकी हमले के दौरान जान बचाने के लिए अथक प्रयास किया। बता दें कि इस फिल्म में आपको कोंकणा सेन शर्मा, मोहित रैना, टीना देसाई, श्रेया धनवंतरी भी देखने को मिलेंगी। साथ ही सत्यजीत दुबे, नताशा भारद्वाज, मृण्मयी देशपांडे और प्रकाश बेलावड़ी जैसे प्रतिभाशाली कलाकारों के साथ मुंबई डायरीज छब्बीस ग्यारह को नौ सितंबर दो हज़ार इक्कीस में दो सौ चालीस से भी ज्यादा देशों और क्षेत्रों में Amazon prime videos पर लॉन्च किया जाएगा। और एक्ट्रेस सयानी गुप्ता जल्द ही Amazon mini T V पर आने वाली एंथोलॉजी सीरीज में नजर आएंगी। इसका नाम है काली पीली टेल्स, जिसमें वो नजर आने वाली हैं। उन्होंने web series four more shots please से अपनी खास पहचान बनाई। वो नई एंथोलॉजी वाली सीरीज में छह कहानियां होंगी। इन कहानियों के जरिए मुंबई शहर में प्यार, रिश्तों और लाइफ से जुड़ी परेशानियों को दिखाया जाएगा। सयानी गुप्ता को शादी से भी बेहद डर लगता है। उन्होंने दिल खोलकर अपने दिल की बात कही, जहां उन्होंने एक इंटरव्यू में इस बात का खुलासा किया।
सयानी गुप्ता का मानना है कि आखिरकार बदलाव का समय है। उन्होंने ये भी कहा कि मुझे लगता है समय बदल रहा है और इसीलिए वास्तविकता भी बदल गई है। मुझे लगता है कि कोई भी आदमी अपनी पत्नी को आसानी से धोखा दे सकता है। अपनी सीरीज की कहानी सिंगल झुमका की बात करते हुए उन्होंने कहा कि ये कहानी भी पति पत्नी के रिश्ते के ऊपर ही आधारित है। उम्मीद है दर्शकों को पसंद आएगी। और इसी के साथ ही बॉलीवुड स्पेशल में फिलहाल के लिए इतना ही। देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए Aaryaa News.